तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको एक प्रॉपर्टी खरीदनी है जिसकी कीमत 20 लाख रुपए है। तो 20 लाख प्रॉपर्टी पे जो है HDFC bank आपको कितना लोन प्रोवाइड करेगा, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा बात करेंगे यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस कितनी लगती है, एलिजिबिलिटी क्या रिक्वायर होती है और डॉक्यूमेंट क्या रिक्वायर होते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले इस वीडियो में। तो चैनल पर अगर आप नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को जरूर ऑल पे कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे दो टाइप के रेट ऑफ इंटरेस्ट चलते हैं। सबसे पहले जो स्पेशल home loan रेट जो सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल को प्रोवाइड करा जाता है, तो ये स्पेशल home loan रेट्स उनके लिए चलते हैं जिनका बैंक से अच्छा रिलेशन है, मतलब जिनका सैलरी अकाउंट यहाँ पे है या सेविंग अकाउंट यहाँ पे है या करंट अकाउंट यहाँ पे, तो उन लोगों को जो है स्पेशल home loan रेट से मिल सकता है, जिसमें 8.75 से स्टार्टिंग होती है home loan की और 9.65% तक जाता है। अब ये जो रेट ऑफ इंटरेस्ट का डिफरेंस है ये भी डिपेंड करेगा आपका क्रेडिट स्कोर कितना अच्छा है। जितना अच्छा होगा, जितनी अच्छी आपकी प्रॉपर्टी, मतलब जिस जो आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हो वो भी अच्छी होगी, तो उसके हिसाब से जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे तय होता है। इसके अलावा जो स्टैंडर्ड home loan रेट चलते हैं, मान लीजिए आपका अकाउंट HDFC bank में नहीं, कुछ भी आपका रिलेशन नहीं है HDFC bank से, फिर भी आप HDFC bank से लोन लेना चाहते हो तो आपको स्टैंडर्ड home loan रेट से मिलेगा, जिसमें 9.40 से स्टार्टिंग होगी, 9.95% तक रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। तो इसलिए कहा जाता है कि अगर आपको home loan लेना है तो आप उसी बैंक से लीजिए जिस बैंक में आपका अकाउंट है, या अगर सैलरी आती होगी तो काफ़ी अच्छा होता है, या करंट अकाउंट है तो उस बैंक से लेने में आपको काफ़ी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर और बेनिफिट वगैरह भी जो है ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो अगर आपका HDFC bank में अकाउंट है तो आपको जो है स्पेशल home loan रेट से जो है लोन मिल सकता है, जिसमें 8.75 से स्टार्टिंग होती है। बात करें यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस कितनी लगती है, तो अगर आप सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल की कैटेगरी में आते हो तो 0.50% लगेगी यहाँ पे लोन अमाउंट का, जो कि तीन हजार रुपए से स्टार्टिंग होती है। इसके अलावा जो सेल्फ एम्प्लॉयड नॉन प्रोफेशनल है उनकी जो है लोन अमाउंट का डेढ़ परसेंट तक प्रोसेसिंग फीस लगती है, जिसकी पैंतालीस सौ रुपए से स्टार्टिंग है। इसके अलावा जो एनआरआई है उनकी वन पॉइंट टू फाइव परसेंट लगती है आपके लोन अमाउंट का। तो ये देखिए कुछ प्रोसेसिंग फीस। इसके अलावा यहाँ पे इनकी जो स्कीम चलती है HDFC bank reach loan, जिसमें दो परसेंट लोन अमाउंट का जो है प्रोसेसिंग फीस लगती है। अब ये जो रीच home loan है इसमें अगर आपकी मान लीजिए सैलरी बहुत कम है, दस हजार रुपए है, तो भी आप यहाँ से home loan ले सकते हो इस स्कीम से। बात करें देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, मिनिमम एज अप्लाई करेगी इक्कीस साल है, मैक्सिमम सिक्सटी फाइव ईयर की एज तक जो आप अपने लोन को चुका सकते हो। इसके अलावा जो सेल्फ एम्प्लॉयड है उनके लिए भी जो है सेम एज है। अब जो यहाँ पे मिनिमम जो इनकम रिक्वायर होती है, अगर आप जो है इनकी HDFC reach home loan, जिसका वीडियो हम एक ऑलरेडी बना चुके हैं, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें हमने बताया हुआ है कि उस स्कीम में कैसे आप सिर्फ दस हजार रुपए पर मंथ अगर आपकी सैलरी है आप लोन ले सकते हो। अगर आपको उस स्कीम से नहीं लेना, आपकी सैलरी काफी अच्छी है, तीस हजार, बीस हजार, बीस हजार इससे ऊपर है, तो आप अलग स्कीमों से यहाँ लोन ले सकते हो। अभी हम एक एक स्कीम के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन देंगे। कोई भी Indian resident, resident Indian apply कर सकता है। और जो सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल होंगे उनकी ईयरली इनकम जो है कम से कम दो लाख रुपए की रिक्वायर होती है यहाँ से home loan लेने के लिए। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी वगैरह देख लेते हैं। जैसे कि अगर आपकी देखिए यहाँ पे मंथली सैलरी पच्चीस हजार रुपए है तो आप पंद्रह लाख अठारह हजार रुपए का लोन यहाँ से ले सकते हो।
तीस हज़ार मंथली सैलरी है 20 लाख का लोन ले सकते हो, पैंतीस हज़ार सैलरी है तेईस लाख इक्यानवे हज़ार, पैंतालीस हज़ार सैलरी है तीस लाख चौहत्तर हज़ार, पचास हज़ार सैलरी है चौंतीस लाख का लोन ले सकते हो, पचपन हज़ार सैलरी इकतालीस लाख, साठ हज़ार सैलरी है पैंतालीस लाख। ऐसे आप पचहत्तर है अगर आपकी मंथली सैलरी है मैक्सिमम तो छप्पन लाख तिरानवे हज़ार रुपए का आप यहाँ से home loan ले सकते हो। तो एलिजिबिलिटी भी आप चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आप इनको जो है यहाँ पे home loan का एलिजिबिलिटी कैलकुलेटर इनका मिल जाएगा, जहाँ से आप डिटेल में जो है इनका एलिजिबिलिटी जो है चेकआउट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि आप अपनी मंथली सैलरी कितने टेन्योर के लिए आपको लोन लेना है और अगर कोई आप, आपकी अदर ईएमआई चल रही है वो भी डाल के आप जो है चेकआउट कर सकते हो कि आपको HDFC bank से कितना home loan मिल सकता है। अब देखिए अगर आप HDFC bank से 30 लाख तक का लोन लेते हो तो प्रॉपर्टी कॉस्ट का 90% लोन मिलेगा। अब जो सब्सक्राइबर ने पूछा था उनकी जो प्रॉपर्टी वैल्यू है 20 लाख की, मतलब उनकी है उनकी प्रॉपर्टी है, तो 20 लाख की प्रॉपर्टी पे बैंक जो है आपको 90% तक लोन प्रोवाइड करेगा, मतलब 18 लाख रुपए का लोन बैंक प्रोवाइड करेगा, 2 लाख आपको अपनी तरफ से देना पड़ेगा। ऐसे अगर आप 30 लाख से 75 लाख के बीच का लोन लेते हो तो प्रॉपर्टी कॉस्ट का 80%, 75 लाख के ऊपर का लोन लेते हो प्रॉपर्टी कॉस्ट का 75% लोन प्रोवाइड किया जाता है। क्रेडिट स्कोर कितना होना चाहिए, अगर आपका 750 या उससे ऊपर है आपको मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन ऑफर कर दिया जाएगा। वहीं अगर आपका 600 से 750 के बीच में तो ये एवरेज की कैटेगरी में आता है, जिसमें आपको home loan मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता। और अगर आपका 600 के नीचे है तो आपको ज़्यादातर बैंकें जो है अवॉइड करती है लोन देने के लिए, आपको लोन मिलेगा ही नहीं क्योंकि आपका क्रेडिट स्कोर काफ़ी खराब है इस वजह से। अब यहाँ पे एक एक स्कीम के बारे में देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हो HDFC home loan, अगर आपको इस स्कीम से लोन लेना है आपकी मंथली सैलरी कम से कम पच्चीस हजार के ऊपर होनी चाहिए। यहाँ पे कोई भी आप फ्लैट अगर परचेज करना है, बंगलो, डेवलपमेंट अथॉरिटीज द्वारा जो प्रॉपर्टी लॉन्च करी जाती है तो उन, वो अगर आपको परचेज करनी है उसके लिए आप लोन मिलता है। यहाँ पे वुमेन इंडिविजुअल को इंटरेस्ट में कंसेशन मिलता है इस स्कीम में। इंडियन रेजिडेंट अप्लाई कर सकते हैं ओनली इस स्कीम से, और प्रॉपर्टी कॉस्ट का 90% तक लोन जो है यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। फिर यहाँ पे प्लॉट लोन भी आती है, जिसमें अगर आपको अगर आपको कोई प्लॉट जो है अलॉट हुआ होगा लोकल अथॉरिटीज द्वारा तो आप जो है उसके लिए लोन ले सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे कस्टमाइज रिपेमेंट ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, expert legal and technical counselling मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे रूरल हाउसिंग लोन है, अगर आपको कोई गांव में जो है प्रॉपर्टी खरीदनी है या उसमें कंस्ट्रक्शन कराना है, रिपेयर कराना है आपकी एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी पे, तो HDFC rural housing loan scheme चलती है, जिसमें जो भी एग्रीकल्चरिस्ट होंगे, प्लांटर्स होंगे, हॉर्टिकल्चर हो गया, डेयरी फार्मर्स हो गए, तो वो लोग जो है लोन ले सकते हैं। इस साल के लिए इस स्कीम से आप मैक्सिमम लोन ले सकते हैं। इसके अलावा देखिए नेक्स्ट स्कीम आती है HDFC reach home loan. अगर आपको कोई न्यू प्रॉपर्टी खरीदनी है या आपकी कोई एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी है उसी पे आपको कुछ काम करवाना है, उसके लिए लोन ले सकते हो। देखिए यहाँ पे कोई भी salaried इंडिविजुअल जिसकी मंथली इनकम दस हजार रुपए है तो वो यहाँ से लोन ले सकता है, और सेल्फ एम्प्लॉयड उनकी मिनिमम ईयरली इनकम जो है दो लाख रुपए है।
तो वो इस स्कीम से लोन ले सकते हैं। इसको आप इसमें अगर आपको कोई प्लॉट भी परचेज करना है वो भी आपको जो है यहाँ पे कवर हो जाएगा। अगर आपको अपने घर में कंस्ट्रक्शन कराना है तो वो भी आपका कवर हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे स्कीम चलती है home improvement loan, home extension loan, तो ये भी आप यहाँ से ले सकते हो मैक्सिमम 20 साल के लिए। इसके अलावा HDFC top up loan भी चलता है। मान लीजिए आपने यहाँ से home loan लिया किसी भी स्कीम से, इसके अलावा आपको और लोन अमाउंट की जरूरत पड़ गई, कुछ आपको पर्सनल नीड आ गई, तो यहाँ से टॉप अप लोन भी मिलता है जिसमें 50 लाख तक का टॉप अप लोन मिलता है। इसके अलावा बैलेंस ट्रांसफर भी आप करा सकते हो। किसी अदर बैंक में आपका अकाउंट चल रहा है, वहां पे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ऑफर किया गया था आपको, अब उसको आपको ट्रांसफर कराना है HDFC bank में और HDFC bank आपको थोड़ा कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे ऑफर करे तो आप ट्रांसफर करा सकते हो। तो बैलेंस ट्रांसफर की फैसिलिटी भी आपको मिलती है। इसके अलावा जो एनआरआई हैं, नॉन रेजिडेंट इंडियन जो बाहर के हैं, वो लोग अगर इंडिया में आके जो है कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो उनके लिए भी जो है अलग home loan की स्कीम चलती है। अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं जो सब्सक्राइबर ने पूछा था कि उनको 20 लाख की प्रॉपर्टी खरीदनी है, तो 20 लाख प्रॉपर्टी पर जो है यहाँ पे बैंक जो है 90% लोन प्रोवाइड करेगा। 20 लाख का अगर आप 90% करोगे तो 18 लाख रुपए आएगा। तो 18 लाख रुपए का हमको अगर लोन अमाउंट यहाँ से मिल गया तो आपको अब यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या ऑफर करा जाएगा वो डिपेंड करता है कि आपका अकाउंट HDFC bank में है या नहीं है। तो अगर आपका HDFC bank में अकाउंट है तो आपको 8.75 से स्टार्टिंग होती है लगभग, और अगर आपका क्रेडिट स्कोर 750 के ऊपर है तो आपको इसी रेट ऑफ इंटरेस्ट पर लोन ऑफर कर दिया जाएगा। और अगर आप 18 लाख का लोन 20 साल के लिए लेते हो तो 20 साल के लिए अगर हम लेते हैं तो पंद्रह हजार नौ सौ सात रुपए की मेरी ईएमआई बनी। टोटल इंटरेस्ट हमको पे करना पड़ेगा बीस लाख सत्रह हजार छह सौ तीस रुपए का। अभी जो टोटल इंटरेस्ट है ये का, काफी ज्यादा अमाउंट का पे करना पड़ा है, चूंकि आप देखिए प्रिंसिपल लोन अमाउंट आप 18 लाख का ले रहे हो और उससे भी ज्यादा आपको टोटल इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है बीस लाख सत्तर। अब ये इस वजह से पे करना पड़ रहा है क्योंकि आप ज्यादा टेन्योर के लिए लोन ले रहे हो। अगर आप जो है लोन लेना चाहते हो home loan, तो अगर आप इसको 10 साल के अंदर के लिए लेते हो तो 10 साल के अंदर के लिए ये होता है कि आपकी ईएमआई बढ़ जाएगी। ईएमआई देखिए आपकी बाईस हजार रुपये हो जाएगी। आप ज़्यादा टेन्योर के लिए लोन लेते हो तो आपकी ईएमआई तो घट जाती है, लेकिन टोटल इंटरेस्ट जो है वो काफ़ी बढ़ जाता है। अब देखिए अगर आप 10 साल के लिए लेते हो तो टोटल इंटरेस्ट देखिए 20 लाख से घट के आपका सिर्फ 9 लाख का हो जाता है। तो अगर आप ज़्यादा टेन्योर के लिए लोन भी लेते हो तो इसको जो है आप प्री पेमेंट करके जो है यहाँ पे अपने लोन को, अपने लोन टेन्योर को कम कर सकते हो। प्री पेमेंट एक अच्छा ऑप्शन होता है। HDFC bank में अगर मान लीजिए आपका अकाउंट है तो प्री पेमेंट के चार्जेस हो सकता है आपसे नहीं लिए जाएंगे। और फॉर क्लोजर के चार्जेस वगैरह लगते हैं। फॉर क्लोजर चार्जेस मतलब ये होता है कि अगर आप मान लीजिए 20 साल के लिए आपने लोन लिया, इसको आपने 10 साल के अंदर ही बंद करा दिया, मतलब 10 साल के अंदर ही चुका दिया आपने पूरा लोन, तो आपको जो है फॉर क्लोज चार्जेस वगैरह होते हैं वो हर बैंक के अलग अलग होते हैं, डिपेंड करता है कि कितने लगेंगे। तो उससे आपको जो है अपना टोटल इंटरेस्ट जो है वो काफी सेव कर सकते हो। और अगर आपको 20 साल के लिए लेना है तो आप ले सकते हो, लेकिन फिर उस केस में आपको टोटल इंटरेस्ट जो होगा वो काफी ज्यादा अमाउंट का पे करना पड़ेगा। जैसे आप प्रिंसिपल लोन अमाउंट का जो है परसेंटेज देख सकते हो 47.1% है, वहीं टोटल इंटरेस्ट का अगर आप परसेंटेज देखो तो 9% का है। तो इस तरीके से आप डिटेल से इस ईएमआई कैलकुलेटर पे अपना monthly EMI, total interest calculate करके देख सकते हो किसी भी home loan, personal loan, car loan का। तो इस ईएमआई कैलकुलेटर का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आपको किसी भी बैंक के लोन्स के ऑफर जानने हो, चाहे वो home loan हो, पर्सनल लोन हो, कार लोन हो, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card, तो ऑफर वगैरह के लिंक आप इस वेबसाइट पर डिटेल में देख सकते हो। जैसे अभी हम बात कर रहे हैं HDFC bank home loan की, तो इसका लिंक मिल जाएगा। इसके आप डिटेल में रेट ऑफ इंटरेस्ट, कौन कौन सी स्कीमें चल रही हैं, उन स्कीमों में कोई ऑफर तो नहीं चल रहा है, वो भी आप देख सकते हो। डायरेक्ट ऑनलाइन अप्लाई करने का आपको यहाँ से लिंक मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट का भी जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। तो वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मैं आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आप किस बैंक के home loan के बारे में हमसे इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।